हेलो दोस्तों, ये है पार्ट थ्री हमारे फ्लैपी बर्ड गेम का। और अगर आप लोग ने पार्ट वन और टू नहीं देखा है अब तक तो उसे जाके चेक कर लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, क्योंकि ये पार्ट इसका कंटिन्यूएशन है। तो अभी तक हमने क्या किया था, देखिए यहाँ पे तक हमारा गेम जो है ये यहाँ तक सही से चल रहा है। ये देखिए हम फ्लैपी बर्ड से जो है हम इसको जंप करा सकते हैं और हमारे पाइप्स जो हैं ये लेफ़्ट में मूव हो रहे हैं। और हम यहाँ पे जो गेम है हमने इसके अंदर एक स्कोर काउंटर लाया है और हम गेम को बहुत अच्छे से खेल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस इस वीडियो के अंदर हम एक बनाएंगे एक लूज स्क्रीन और उसके बाद में हम एक बटन बनाएंगे जिससे कि हम जो गेम को है वो स्टार्ट कर सकें वापस से। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं एक नया स्प्राइट पेंट करूँगा और इसको मैं यहाँ से लूँगा, सिलेक्ट करूँगा मैं कलर, ये कुछ होगा लाइट येलो टाइप का, तो ऐसा। और इसके बाद मैं मैं इसको थोड़ी आउटलाइन दे दूँगा, तो लाइक थ्री में ये सही रहेगा। और अब मैं इसको एक अच्छा सा जो है यहाँ पे इसको बना देता हूँ और इसको मैं पोजीशन करूँगा ज़ीरो और ज़ीरो पर। और अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा you lose करके, तो ये हमको आने वाला है you lose, you lose, और यहाँ पे थ्री डॉट्स दे दूँगा मैं। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको थोड़ा बड़ा करूँगा, तो इतना ये ज़्यादा बड़ा है, तो you lose ये सही लग रहा है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो हमारा फ्लैपी बर्ड है इसके जो कॉस्ट्यूम है इसको मैं कॉपी करूँगा। इसके बाद मैं जाऊँगा यहाँ पर, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा और इसको मैं ऊपर लेके जाऊँगा, तो कुछ इधर। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक अच्छा सा टीयर ड्रॉप बनाऊँगा, तो जो हमारी फ्लैपी बर्ड है यहाँ पे रो रो रही है वैसा लगेगा। तो मैं यहाँ पे एक लाइट ब्लू कलर का एक यहाँ पे टीयर ड्रॉप बनाऊँगा, तो ये होगा कुछ इतना लाइट। अब मैं यहाँ पे एक अच्छा सर्कल बना दूंगा। अब मैं इसको रीशेपिंग टूल से इसको मैं कुछ ऐसे करूँगा और इसको मैं पॉइंटेड रखूँगा। अब ये देखिए यहाँ पे सही लग रहा है, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये देखिए। अब मैं इसको थोड़ा सा जो है छोटा कर दूँगा, तो कुछ इतना, तो अब ये सही लगेगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक बटन बनाएंगे। मैं खुद का एक बटन बनाने वाला हूँ और यहाँ पे से मैं इसको ऑरेंज कलर का दूंगा, ऑरेंज कलर, और इसको मैं आउटलाइन में दूंगा लाइक सेवन में, और ये ऐसे। और ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा बटन है, मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर दूंगा, ये इतना सही रहेगा। और मैं इसकी एक्सपोजिशन रखूँगा मैं ज़ीरो में, और वाई पोजीशन को मैं चेंज करूँगा और मैं इसको रख दूंगा लाइक माइनस फिफ्टी, और ये सही लग रहा है यहाँ पर। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक टेक्स्ट लिखूँगा इसके अंदर ब्लैक कलर से, ये हो जाएगा ट्राई अगेन करके, ट्राई अगेन। और ये भी सही लग रहा है यहाँ पर, इसको सेंटर कर दूंगा, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा करूँगा तो ये थोड़ा सही लगेगा। और, और जो हमारा बटन है मैं इसको भी जो है थोड़ा सा ऐसे बड़ा कर दूंगा, तो ये, ये हो जाएगा ऐसे। इसको और थोड़ा सा बड़ा करेंगे, ये यहाँ पे सही लग रहा है। ओके, तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो हमारी लूज स्क्रीन है उसको मैं यहाँ पे क्या करूँगा, आ, मैं एक पहले एक ब्रॉडकास्ट करूँगा मैसेज सबसे पहले। तो यहाँ पे से मैं क्या करूँगा, when green flag is clicked then broadcast a new message, ये हो जाएगा प्ले करके। तो मैं यहाँ पे से प्ले करके बनाऊँगा मैं, और यहाँ पे व्हेन आई रिसीव प्ले कर दूँगा। तो व्हेन आई रिसीव प्ले, यहाँ पर भी सब जगह जितने भी हमारे ग्रीन फ्लैग्स हैं उनको मैं व्हेन आई रिसीव प्ले से जो है रिप्लेस कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे जल्दी से जो है सबको रिप्लेस करता हूँ। यहाँ से सारे स्प्राइट्स के लिए हमें ये करना होगा, क्योंकि हम सारे स्प्राइट्स को जो है यहाँ से हम रीसेट करेंगे। यहाँ से when I receive, when I receive play, उसके बाद यहाँ से व्हेन आई रिसीव प्ले, यहाँ पे इसको मैं क्लीन कर दूंगा थोड़ा, एक कमेंट हटा देता हूँ, मैं यहाँ पे इसको क्लीन कर दूंगा। और मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ सब जगह मैंने किया है कि नहीं। ओके, यहाँ पे सब जगह हो गया है। और पाइप में मैं जाऊँगा, यहाँ से मैं लूँगा, यहाँ पे हम सिर्फ एक ही जगह करेंगे क्योंकि यहाँ पे बाकी जो दो कोड हैं वो यहाँ पे क्लोन्स के लिए हैं, तो क्लोन्स के लिए तो हम मैसेज यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे मैं जाऊँगा एंड स्क्रीन के अंदर। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ना रिसीव प्ले, और मैं एक नया जो है यहाँ पे रखूँगा इसको मैं ऐसे, और यहाँ पे मैं जाऊँगा और लूँगा hide when I receive play, यहाँ पे शो, उसके बाद मैं यहाँ से लूँगा सेट, यहाँ पर नहीं एक्चुअली यहाँ पर, और ghost effect, set ghost effect to twenty, और यहाँ से मैं प्ले की जगह एक न्यू मैसेज करूँगा, ये हो जाएगा लाइक गेम ओवर। और जो हमारा फ्लैपी बर्ड है, जहाँ पे मैं जैसे ही हम जो पाइप को टच होते हैं या फिर अगर हम नीचे गिर जाते हैं तो हम स्टॉप ऑल की जगह यहाँ पे क्या करेंगे, इवेंट्स में जाएंगे और ब्रॉडकास्ट कर देंगे गेम ओवर। तो यहाँ पर when I receive game over तो ये शो हो जाएगा।
और उसके बाद मैं यहाँ पे इसको पहले नेम कर दूँगा एंड स्क्रीन। तो ये यहाँ पे अच्छा दिख रहा है एंड स्क्रीन। और इसको मैं यहाँ पे कर दूँगा try again button, try again button. और यहाँ पे भी हम सेम चीज़ करने वाले हैं, तो मैं इसको ऐसे रखूँगा ऐसे। और यहाँ पे से मैं घोस्ट इफेक्ट को हटा देता हूँ क्योंकि हम इसको ट्रांसपेरेंट नहीं रखना चाहते हैं। क्लीन अप कर देंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ गया। और हम क्या करेंगे, जैसे ही जो हमारा बटन है try again button, when I receive game over, तो हम क्या करेंगे, जैसे हम इसको क्लिक करेंगे तो क्या होगा, हम ब्रॉडकास्ट कर देंगे वापस से प्ले। तो अगर हम यहाँ पे प्ले करेंगे तो जो हमारे पाइप्स हैं उनके अंदर एक बग आ जाएगा। तो मैं आप लोग को एक बार ट्राई करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं करूँगा शो और wait until touching mouse pointer and mouse down. मैं यहाँ पे ले लूँगा एंड यहाँ पे से माउस डाउन। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ब्रॉडकास्ट कर देंगे प्ले को। तो अब अगर मैं जो है, और हाँ हमें एक चीज़ क्या करनी होगी, यहाँ पे जो हमारा फ्लैपी बर्ड और हमारा पाइप है उनके अंदर हमें करना होगा कि when I receive game over then हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे stop other scripts in sprite. तो इससे क्या होगा कि ये जो स्प्राइट है हमारा, जो फ्लैपी बर्ड है, उसके अंदर ये जो हमारी स्क्रिप्ट है जिसके अंदर हम stop other scripts in sprite कर रहे हैं, उसके अलावा बाकी जितनी भी स्क्रिप्ट्स हैं वो सब स्टॉप हो जाएंगी। तो मैं इसको इधर कर दूंगा पाइप के अंदर भी, क्लीन अप ब्लॉक्स। और यहाँ से अब अब अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए क्या होने वाला है। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ और अगर मैं ट्राई अगेन करूँगा तो देखिए यहाँ पे डबल जो है पाइप्स आ गए। मैं वापस से ट्राई अगेन करता हूँ, ये देखिए कितने सारे जो है पाइप्स आ रहे हैं। और ये देखिए यहाँ पे इनके जो है कंटिन्यूस जो है यहाँ पर जो है ग्रुप्स बनते जा रहे हैं और वो ग्रुप्स में आ रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, एक छोटा सा जो है हम क्या करेंगे इसके अंदर आ, हम एक छोटा सा ब्रॉडकास्ट लेके आएंगे जो कि हो जाएगा हमारे गेम ओवर के बाद में और हमारे प्ले से पहले होगा। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कर देंगे ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्ट सबसे पहले ब्रॉडकास्ट प्ले, प्ले नहीं, सबसे पहले हम क्या करेंगे एक वेट वन सेकेंड लगाएंगे प्ले से पहले और हम एक नया मैसेज बनाएंगे।
और ब्रॉडकास्ट हम कर देंगे गेट रेडी। तो ये एक नया जो है एक मैसेज होगा, ब्रॉडकास्ट गेट रेडी। और हम यहाँ पे क्या करेंगे, पाइप्स में जाएंगे और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, when I receive get ready, यहाँ से गेट रेडी, then हम क्या करेंगे, हम कर देंगे डिलीट this clone. और अब देखते हैं, अब ये काम करेगा, अच्छे से काम करेगा। और मैं गेम खेलता हूँ, ट्राई अगेन करूँगा और ये देखिए यहाँ पे, और मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पे जो ट्राई अगेन है इसमें से मैं अगर वेट वन सेकेंड हटा दूंगा तो अब मैं चेक करता हूँ कि ये अच्छे से काम करेगा। अब तो फिर भी ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो मैंने बस आप लोगों को दिखाने के लिए किया था यहाँ पे। और ये देखिए यहाँ पे जो हमारे पाइप्स हैं ये सही जो है अमाउंट में बन रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे मैं ट्राई अगेन करता हूँ और ये पहले के जैसे ग्रुप्स में नहीं आ रहे हैं, पहले ग्रुप्स में आ रहे थे, अब यहाँ पे ग्रुप्स में नहीं आएंगे और अब ये जो है इंडिविजुअली आ रहे हैं। और मैं क्या करूँगा, कंटिन्यूस जो है हमारे स्कोर काउंटर को when I start as a clone, तो हम क्या करेंगे, गो टू फ्रंट लेयर करते रहेंगे। तो यहाँ पे तो ये आगे आता रहेगा, बट हम क्या करेंगे यहाँ पर जो हमारा ये एंड स्क्रीन है, सबसे पहले मैं इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा, मैं शिफ्ट की प्रेस करते हुए दोनों को एक साथ सिलेक्ट करूँगा। तो ये देखिए यहाँ पे दोनों एक साथ सिलेक्ट हो गए और मैं डाउन एरो की से इसको डाउन मूव करूँगा नीचे, ये यू लूज़ करके थोड़ा सा ऊपर, ये ऐसे। तो जो हमारा स्कोर है वो हमको दिखेगा अच्छे से। ये देखिए यहाँ पे हमारा स्कोर हमको दिख रहा है। तो हम जाएंगे हमारे स्कोर काउंटर के अंदर और मैं यहाँ पे ले लूँगा गो टू फ्रंट। ये देखिए यहाँ पे हमको स्कोर दिख रहा है हमारा। और ओके, अब मैं यहाँ पे देखिए अगर प्ले करता हूँ, ये देखिए हमको हमारा जो स्कोर है वो यहाँ पे दिख रहा है। और मैं एक और चीज़ क्या करूँगा, यहाँ पे हमारे जो स्कोर हैं इसके अंदर मैं कुछ इसके कॉस्ट्यूम्स में जो है चेंजेस करूँगा। तो यहाँ पे जो हमारा वन है मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए इतना अच्छा नहीं लग रहा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको मैं रीशेपिंग वाले टूल से इसको सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पे मैं एक पॉइंट बनाऊँगा, इसको मैं पॉइंटेड रखूँगा। यहाँ पे भी एक पॉइंट बनाऊँगा, इसको भी पॉइंटेड रखूँगा और इसको मैं ऐसे ऐसे रख दूँगा। तो ये देखिए अभी अच्छा लग रहा है वन में। और सेम यहाँ पे फोर के लिए भी करना पड़ेगा हमको, फोर और सेवन के लिए करेंगे हम। तो यहाँ पे उसमें जो मैंने ऐसे देखा था कि थोड़ा ही अजीब सा लग रहा था और यहाँ पे ये थोड़ा अलग हो गया। तो मैं इसको पॉइंटेड रखूँगा, इसको मैं पॉइंटेड रखूँगा, इसको मैं ऐसे लेके जाऊँगा और ये सही है।
और अब ये फाइव के लिए सही है, थ्री के लिए सही था, टू के लिए सही था, सिक्स के लिए भी सही है। सेवन के लिए मैं यहाँ पे चेंजेस करूँगा, यहाँ पे एक पॉइंट बनाऊँगा, इसको पॉइंटेड रखूँगा, पॉइंट पॉइंटेड, और अब मैं इसको यहाँ से ऐसे सेट कर दूँगा। ओके, और हम एक चीज़ जो करना भूल गए, यहाँ पे हम नील को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद मैं यहाँ पे क्या कर दूँगा, एक यहाँ पे एक हाइड भी लगा दूंगा जहाँ पे हम क्लोन्स बना रहे हैं। उसके बाद जो हमारा मेन स्प्राइट है वो यहाँ पे हाइड हो जाएगा। तो अब अगर मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ट्राई अगेन करूँगा तो हमारा देखो ये नंबर काउंटर कितना मस्त लग रहा है यहाँ अभी यहाँ पर, और हम गेम को बहुत अच्छे से खेल सकते हैं। और ये पता नहीं ऐसा जो ट्राई अगेन है इसमें ऐसा अजीब सा क्यों आ रहा है, जो इसकी बॉर्डर आप अगर देखोगे तो ये थोड़ी बॉर्डर जो है अजीब सी आ रही है। और अब ये सिक्स पे करने पे सही आ गई है। मैं ट्राई अगेन करूँगा, गेम खेल सकता हूँ मैं, देखिए ट्राई अगेन, और यहाँ पे देखिए यहाँ ऐसे ट्राई अगेन करूँगा मैं, और देखिए यहाँ पे हमारा गेम बहुत अच्छा बन गया है और यहाँ पे खेलने में किसी को भी मज़ा भी आएगा। और मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा जो हमारा बटन है मैं इसको थोड़ा नीचे लेके जाऊँगा, तो लाइक माइनस सेवेंटी और थोड़ा नीचे तो लाइक माइनस एट्टी, एट्टी पे सही लग रहा है। और जो हमारा you lose है मैं इसको थोड़ा सा जो है थोड़ा सा नीचे लेके आऊँगा और मैं इसको नीचे लेके आऊँगा जो हमारा फ्लैपी बर्ड है। और ये जो हमारा टीयर ड्रॉप था इसको मैं नीचे लेके आने वाला हूँ, तो लाइक समथिंग लाइक this. तो आप अगर यहाँ पे देखोगे हमारा जो स्टेज है उसके उधर आप देखोगे तो आप यहाँ से इसको सेट कर सकते हो, बल्कि यहाँ पे आपको बहुत सारे कॉर्नर्स दिखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे सही हो गया है, सही लग गया है। और मैं ट्राई अगेन करूँगा, मैं देखिए गेम को कंटिन्यू कर सकता हूँ। और हम क्या करते हैं, एक स्कोर काउंटर बनाते हैं, मतलब स्कोर काउंटर मतलब जैसे कि एक काउंटडाउन हम बनाएंगे। तो जैसे क्या होगा कि जैसे हम गेम को स्टार्ट करेंगे तो एक काउंटडाउन आएगा पहले, और उसके बाद उसके बाद जो है हमारा जो गेम स्टार्ट होगा। तो ऐसा कुछ होगा हमारा काउंटडाउन, इधर बीच में लिखा हुआ आएगा थ्री टू वन, उसके बाद में गो आएगा, फिर जो है हमारा गेम यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, पेंट करूँगा एक नया स्प्राइट, इसको मैं नेम कर दूंगा काउंटडाउन, काउंटडाउन। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, टेक्स्ट से लिखूँगा मैं विद ब्लैक कलर, तो ये ऐसे, और मैं यहाँ पे लिखूँगा थ्री। मैं इसको बड़ा करूँगा थोड़ा सा और मैं इसको ऐसे सेंटर करूँगा और मैं इसकी पोजीशन जो है ज़ीरो और ज़ीरो पर रखूँगा। थ्री हो गया यहाँ पे, इसको मैं नेम दूंगा थ्री।
उसके बाद यहाँ पर टू टू हो गया। यहाँ पर इसको मैं इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, वन करूँगा, इसका नेम, और यहाँ पे फिर वन, और यहाँ पे ये ऐसा हो गया, मैंने एंटर मार दिया था बट यहाँ से ये बिना एंटर के भी हमको सिलेक्ट करना करना होता है। और यहाँ पे मैं एक चीज़ का क्या क्या करूँगा, यहाँ पे फोर की जगह मैं रखूँगा गो, ठीक है। तो हमको यहाँ पे गो और एक एक्सक्लेमेशन मार्क दे दूँगा, ये अभी सही लग रहा है गो। तो अगर आप अभी देखोगे थ्री टू वन गो, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारा फ्लैपी बर्ड है जिसके अंदर हमने when green flag is clicked star broadcast play किया था, तो प्ले की जगह हम क्या करेंगे, एक हम नया जो है मैसेज बनाएंगे। ये हो जाएगा हमारा स्टार्ट काउंट डाउन, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारा जो ट्राई अगेन है उसके अंदर भी हम प्ले की जगह स्टार्ट काउंटडाउन करेंगे, और जो हमारा काउंटडाउन है इसके अंदर हम प्ले कर देंगे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा होने वाला है, when I receive start countdown then यहाँ पर क्या करना है, शो करना है, और उसके बाद में हम एक हाइड भी लगाएंगे। और हम क्या करेंगे, आ, हम एक रिपीट लूप लेंगे, रिपीट फोर टाइम्स, और हम यहाँ पे क्या करेंगे, और रिपीट फोर टाइम्स से अच्छा हम क्या करते हैं, थोड़ा स्पेसिफिक बनते हैं, और हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्विच कॉस्ट्यूम टू हम कर देंगे थ्री, उसके बाद वेट फॉर पॉइंट सेवन सेकेंड्स, उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम टू रखेंगे, और मैं इसको पूरे को डुप्लीकेट करूँगा। यहाँ पे आ जाएगा हमारा वन, यहाँ पे आ जाएगा गो, और उसके बाद हम क्या करेंगे, हम ब्रॉडकास्ट कर देंगे, ब्रॉडकास्ट प्ले, और जो हमारी एंड स्क्रीन है इसके अंदर हम रखेंगे when I receive start countdown, और जो हमारा ट्राई अगेन है इसके अंदर भी हम रखेंगे start countdown, when I receive start countdown then hide. तो अब अगर मैं इसको ट्राई करता हूँ, थ्री टू वन गो, और ये देखिए हमारा गेम जो है स्टार्ट हो गया, थ्री टू वन गो।
हम देखिए गेम को अच्छे से खेल सकते हैं। और बट अभी आप देख रहे होगे कि हमारा जो स्कोर काउंटर है वो ज़ीरो पे तब जाता है जब हम व्हेन आई रिसीव प्ले करते हैं। ठीक है, तो हम क्या क्या करेंगे, आ, जो जहाँ पर हम स्कोर को अपडेट कर रहे हैं तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, when I receive get ready तब हम क्या कर देंगे, सेट स्कोर टू कर देंगे हम ज़ीरो। और ट्राई अगेन किया हमने, सेट स्कोर हो गया ज़ीरो। इसमें हम गेम को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम स्कोर नहीं कर पाए कुछ, और अभी हम देखते हैं स्कोर करके वन आ गया। देखो यहाँ पे वन आ गया, क्योंकि हमारे जो फ्लैपी बर्ड की पोजीशन थी वो पाइप की पोजीशन से आगे बढ़ गई। और हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारा स्कोर, हमारा जो काउंटडाउन है इसको मैं क्या करता हूँ, जो हमारा स्कोर काउंटर है उसके जैसे ही रखूँगा। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा थ्री के अंदर, मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा यहाँ से, और यहाँ पे मैं जाऊँगा काउंटडाउन के अंदर, जहाँ पे हमारा थ्री था इसको मैं यहाँ से डिलीट करूँगा, पेस्ट करूँगा यहाँ से, इसको मैंने पेस्ट किया, ठीक है। और यहाँ पे मैं जाऊँगा टू को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, काउंटडाउन में जाऊँगा, यहाँ पे टू को डिलीट करूँगा, यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पे मैं जाऊँगा काउंटडाउन में वन पे जाऊँगा और यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा और अब मैं इसको नील पे सिलेक्ट कर दूँगा। यहाँ पे मैं जाऊँगा काउंटडाउन के अंदर, कॉस्ट्यूम्स में वन की जगह मैं इसको डिलीट कर दूँगा, पेस्ट करूँगा और ये देखिए यहाँ पे सही आ गया। और गो को हम क्या करेंगे, हम थोड़ा कस्टमाइज़ कर देंगे। अभी हमको यहाँ पे कस्टमाइज़ ही करना होगा, तो मैं इसको थोड़ा अच्छे से कस्टमाइज़ कर दूँगा, लाइक कुछ ऐसे ऐसे। और उसके बाद मैं वाइट कलर में हम यहाँ पे गो बनाएंगे। तो गो गो तो कुछ ऐसा होने वाला है, यहाँ से एक ये इधर गो करके। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक ब्लैक कलर का जो है यहाँ पे मैं बनाऊँगा इसको, और इसकी जो आउटलाइन है मैं इसको थोड़ा मोटी कर दूँगा, इसके आउटलाइन को मैं वाइट रख दूँगा। तो यहाँ पे हमको इजी रहेगा बनाने में। तो अगर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इसको मैं ऐसे रखूँगा लाइक कुछ ऐसे, और थोड़ा सा इसकी जो ये इसको मोटा कर दूँगा, और इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ तो आप लोग को भी अच्छे से दिखेगा और मैं भी जो है अच्छे से यहाँ पे बना सकता हूँ। तो यहाँ पे ये हमारा काउंटडाउन जो है यहाँ पे बन सकता है ऐसे गो, और इसको मैं थोड़ा और दबा के इसको ऐसे रखूँगा गो। और इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ब्राइटनेस को मैं फुल कर दूँगा, यहाँ पे मैं आउटलाइन को नील पे रख दूँगा, और यहाँ पे मैं शायद ओके यहाँ पे इसके लिए ये सही है। और जो हमारा ये है इसको मैं मोटा कर दूँगा, इसको कुछ ऐसे गो को। और यहाँ पे जो हमारे एक एक्सक्लेमेशन मार्क आने वाला था तो उसके लिए ये ऐसा आ गया, ये हमारा एक एक्सक्लेमेशन मार्क आ गया। और मैं इसको क्या करता हूँ, थोड़ा सा जो है ऊपर रखता हूँ। और लगभग हमारा जो गेम है यहाँ पे बन गया है, बस हम यहाँ पे गो बना रहे हैं। ओके, यहाँ पे गो आ गया। मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, इसको सेंटर में रखूँगा। ओके, यहाँ पे सही है। तो अब अगर मैं इसको देखता हूँ हमारे गेम को खेल के, three two one go, try again करूँगा, थ्री टू वन गो। और यहाँ पे हमारा जो स्कोर है वो भी बढ़ रहा है। और यहाँ पे हमने एक अच्छा फ्लैपी बर्ड गेम बना लिया है गो। और मुझे तो बहुत अच्छा लगता है फ्लैपी बर्ड गेम। और आप लोग अपना अपना स्कोर मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि आप लोगों ने कितना स्कोर किया है अपने इस गेम में। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाता हूँ हम कितना क्या कर सकते हैं इसके अंदर, बहुत कुछ। जैसे ये हो गया, ट्राई अगेन। हम यहाँ पे मैं आप लोगों को जो है ये पूरा का पूरा कोड भी जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप इसको रेफ़र कर सकते हैं अपने कोड से। तो ये आपको पूरा कोड मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ पूरा का पूरा कोड। यहाँ से ये ऐसे कोड, इसको मैं थोड़ा क्लीन कर दूँगा और अच्छे से दिखाऊँगा। तो ये देखिए स्कोर काउंटर का कोड। और स्कोर काउंटर में भी हम क्या करते हैं, जो हमारा यहाँ पे हम क्या करेंगे, when I receive play, when I receive play तब हम यहाँ पे ये करेंगे। और जैसे ही हम क्या करते हैं, when I receive game over then हम क्या करेंगे, stop other scripts in sprite कर देंगे, stop other scripts in sprite. And जो हमारा गेट रेडी है उसके अंदर हम डिलीट दिस क्लोन रख देंगे। तो अब अगर मैं इसको देखता हूँ, थ्री टू वन गो, और यहाँ पे हमारा स्कोर काउंटर जो आ गया three two one four five six seven, और सेवन पे अटक गए हम। ट्राई अगेन करेंगे, वन गो, वन टू थ्री फोर। और ओके, मैं आप लोग को एक चीज़ दिखाना जो था मुझे, वो मैं आप लोग को अभी दिखाऊंगा कि अगर जो है मैं अभी जो है इसको हटा देता हूँ, लाइक अगर मैं यहाँ पे कर दूँगा सेट, जो हमारा स्कोर है अगर मैं उसको अभी सेट कर दूँगा लाइक वन ट्वेंटी थ्री, तो मैं अगर इसको ऐसे सेट कर दूँगा तो अभी तो यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे ये ऐसा हो गया है, तो मैं इसको हटा दूँगा अभी के लिए। और व्हेन आई रिसीव प्ले की जगह मैं अगर ब्रॉडकास्ट कर दूँगा when green flag is clicked, तो ट्वेल्व आ गया। ट्राई अगेन किया हमने, टू वन गो। और अभी आप लोग अगर मैं दिखाऊं तो ये ट्वेल्व तक ही आ रहा है। तो अगर आप लोग इसको थ्री डिजिट तक रखना चाहते हैं तो लाइक मैं इसको फोर तक कर दूंगा, क्योंकि ये एक बार में जो है ये उतने पता नहीं क्लोन्स क्यों नहीं बनाता है, इसमें शायद एक बग है वैसा कुछ, तो ये इतने क्लोन्स नहीं बनाता है। तो अब अगर मैं इसको सेट कर दूंगा, ओके, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ही आ गया। और मैं एक और चीज़ जो क-, करना चाहता था कि जो हमारा अभी आप अगर देखोगे तो हमारा जो स्कोर है वो एकदम मिडल में नहीं आता है, वो ऑफसेट आता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने माइनस रखा है उसके अंदर हम क्या करेंगे, हम एक लाएंगे डिवीज़न और यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन। डिवीज़न के अंदर देखिए मैं आपको बताता हूँ अच्छे से, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने एक डिवीज़न लिया, उसके फर्स्ट वाले के अंदर हम रखेंगे मल्टीप्लिकेशन और यहाँ पे हम रखेंगे स्कोर, सॉरी स्कोर नहीं, सिंपली हम यहाँ पे रखेंगे लेंथ ऑफ स्कोर, क्योंकि हमको कितने नंबर ऑफ डिजिट्स हैं उसके हिसाब से जो है हमको यहाँ पे स्कोर को सेट करना है। तो और यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जो आप डिस्टेंस रख रहे हो, जो हमारी जो दो डिजिट्स हैं उनके बीच का यहाँ पे डिस्टेंस हो रहा है काउंटर मल्टीप्लाइड बाय फोर्टी। तो आप यहाँ पे यहाँ पे फोर्टी पिक्सल्स का जो आपको डिस्टेंस देखने को मिलेगा, और यहाँ पे आप रखोगे फोर्टी और यहाँ पे आप रखोगे टू। तो अगर आप इसको कुछ ऐसे रखोगे तो ये देखिए अभी ये आपको कम्प्लीटली जो है मिडल में आ जाएगा, बट ये उतना भी नहीं आया है, इसको हमको थोड़ा ऑफसेट रखना पड़ेगा। तो हम क्या कर सकते हैं, मैं यहाँ पे लूँगा प्लस, प्लस में फोर्टी कर दूँगा, क्योंकि पिछले बार भी हमारा जो है फोर्टी में नहीं आया था। तो लाइक कुछ ऐसे मैं इसको इधर रखूँगा ये इधर ऐसे और इसको ऐसे। ये फोर्टी थोड़ा ज़्यादा हो गया, मैं ट्वेंटी रखूँगा। और यहाँ पे देखिए अभी अगर आप कितने भी जो है क्लोन्स आप रख रख लोगे तो ये उसके हिसाब से जो है अपने को खुद खुद को सेट कर लेगा उसके हिसाब से। तो अगर मैं अभी लाइक इसके नाइन क्लोन्स बनाऊँगा, मैं ग्रीन फ्लैग क्लिक करता हूँ और अगर मैं अभी जो है इसको लाइक कुछ ऐसे कर दूँगा तो ये देखिए ये अपने इसके हिसाब से इसने चेंज कर लिया। तो ये कुछ ऐसा होगा हमारे जो स्कोर का जो सिस्टम है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जल्दी से आप लोगों को ये मुझे कोड देना है तो मैं अपने आप लोगों को दे दूँगा यहाँ पे से when I receive play then create clones, और when I receive जो है गेट रेडी देन हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे करेंगे डिलीट दिस क्लोन, और उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, when I receive game over then delete this clone की जगह stop other scripts in sprite, clean कर दूंगा मैं इसे। और अब देखिए यहाँ पे ये हमारा स्कोर आ गया ज़ीरो पे। ट्राई अगेन करूँगा मैं तो देखिए वहाँ पे स्कोर चला गया और यहाँ पे देखिए स्कोर आ गया। ट्राई अगेन, ये देखिए यहाँ पे स्कोर चला गया और अब स्कोर आ जाएगा, देखिए यहाँ पे स्कोर आ गया। ट्राई अगेन। और इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा है तो इसे एक लाइक कर दीजिए, और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे वो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और अपने दोस्तों में ये वीडियो को शेयर कीजिए। मैं आप लोग को पूरी जो Playlist है वो भी डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूँगा। ये जो हमारे गेम की है वो अपने गेम्स के अपने दोस्तों से जाके शेयर कीजिए, उन्हें बताइए कि आप यहाँ पे बहुत सारे गेम्स बना सकते हो। और मेरे चैनल पे भी बहुत सारे मैंने गेम्स बनाए हैं, जैसे हमारा शूटिंग गेम हो गया, एंग्री बर्ड हो गया। एंग्री बर्ड तो बहुत फेमस गेम है और फ्लैपी बर्ड भी बहुत ज़्यादा फेमस गेम है, तो आप लोगों ने कभी ना कभी तो खेला ही होगा। तो इसे अपने वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इस वीडियो के लिए इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.